नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ गजाला प्रवीण। काम करते ये कारीगर, इन्हें देखकर आप सोच रहे होंगे कि ये कोई कारखाना है, लेकिन असल में ये कोई कारखाना नहीं बल्कि प्रयागराज की नैनी सेंट्रल जेल है, जहां कैदी अपना पसीना बहा रहे हैं। नैनी सेंट्रल जेल में कैदियों को रोजगार देने के लिए कई प्रकार के काम सिखाए और कराए जाते हैं, जिसमें काष्ठ उद्योग और लौह उद्योग अहम है। आपको बता दें कि नैनी सेंट्रल जेल जहां लगभग चार हज़ार पाँच सौ कैदी हैं, यहां वो कैदी आते हैं जिन्हें उम्र कैद या लंबी सज़ा सुनाई जाती है। ऐसे में कैदियों की सच्चाई और नैतिकता को बहाल करने के लिए अलग-अलग कार्यों के लिए प्रशिक्षण दिया जाता है। उनके लिए कार्यशाला का आयोजन किया जाता है। प्रशिक्षित होने के बाद ये कैदी निर्धारित समय सीमा में जेल में मौजूद उद्योगों में काम करते हैं। उद्योगों से होने वाली आय का कुछ हिस्सा कैदियों को दिया जाता है, बाकी का हिस्सा जेल की व्यवस्थाओं को मजबूत करने में लगाया जाता है। नैनी सेंट्रल जेल में काष्ठ कला और लौह उद्योग में विशेष रूप से ध्यान दिया जाता है। यहाँ बड़े पैमाने पर लकड़ी के फर्नीचर, सजावटी सामान, लोहे की अलमारियाँ बनाई जाती हैं। कोरोना काल में भी यहाँ लगभग एक करोड़ के फर्नीचर तैयार किए गए थे। लकड़ी और लोहे का काम करने के अलावा यहाँ के कैदी नहाने का साबुन, फिनाइल वगैरह भी बनाते हैं। इसके साथ ही कोरोना काल में यहाँ मास्क का भी निर्माण शुरू किया गया। कैदियों के पहनने के लिए कपड़े, कुर्ता पजामा, चादर, दरी बनाने का काम भी यहाँ मौजूद कैदियों से करवाया जाता है। विभिन्न शासकीय योजनाओं के तहत यहाँ कारपेंटरिंग, प्लम्बिंग का प्रशिक्षण भी कैदियों को दिया जाता है और कैदियों को सर्टिफिकेट भी मुहैया कराए जाते हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।